Moosewala की मौत की साजिश रचने वाला लॉरेंस कौन है? कौन है वो जो सलमान की जिंदगी को खत्म करना चाहता था? कौन है लॉरेंस बिश्नोई जिसके पास है 700 शार्प शूटर? क्या है इस गैंगस्टर की कहानी? आखिर मूसेवाले को क्यों उतारा इसने मौत के घाट? सिद्धू मूसेवाला की हत्या की साजिश गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई और गोल्डी बराड़ ने रची थी, ये तो सब जानते हैं, मगर ये दोनों हैं कौन? और क्या वाकई में तिहाड़ के बैरक नंबर 8 में बंद वो एक ऐसा गैंगस्टर है जिसके एक इशारे पर 700 शार्प शूटर तैयार हो जाते हैं? और क्या वाकई में बिना किसी खौफ के मशहूर सिंगर मूसावाले के जिस्म को गोलियों से छल्ली कर देते हैं और उसी के इशारे पर यह सब कुछ होता है? आखिरकार कौन है वो जो सलमान खान की रैकी करवाता है और सलमान को मौत के घाट उतारने की साजिश रचता है? गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई जो मूसेवाला की मौत के बाद बेबाक अंदाज से अपनी फेसबुक वॉल पर पोस्ट करता है, इस दर्दनाक हत्या की जिम्मेदारी भी लेता है। चलिए लॉरेंस के अपराध की पूरी हिस्ट्री शीट आपको दिखाते हैं। आइए आपको बताते हैं कि आखिर एक लॉ के स्टूडेंट के जुल्म की कहानी दुनिया का बादशाह वो कैसे बन गया। लेकिन उससे पहले इस गैंगस्टर के काम करने का तरीका देखिए कि पहले वो देशभक्ति का चोला ओढ़ता है और फिर उसके बाद एक खेल खेलता है। जिस बिश्नोई गैंग से आज पुलिस भी डरती है, उसका काम करने का तरीका इतना अलग है कि वो व्हाट्सएप में शहीद भगत सिंह की फोटो लगाता है, खुद को समाज सेवी बताता है, फिर ये ऐलान भी करता है कि उसको बदला लेना है। उसके गुर्गे मैक्सिको, थाईलैंड और इजराइल में बैठे लोगों से कांटेक्ट करते हैं, वहीं से इन्हें पैसे की मदद मिलती है और ये धड़ल्ले से अपने काले कारनामों को अंजाम देते हैं। चलिए अब ये भी जान लीजिए कि कैसे बना ये अपराध की दुनिया का बादशाह। कहने वाले कहते हैं कि 12 जनवरी 1993 की वो तारीख थी जब पंजाब के फिरोजपुर में यह जन्मा। लॉरेंस बिश्नोई बचपन से ही ऐसा नहीं था। इसके पिता लवरिंदर कुमार पंजाब पुलिस में कांस्टेबल थे, यानी पिता कांस्टेबल थे और खुद अपराध की दुनिया में चला गया। पिता के कहने पर कानून की पढ़ाई भी की, लेकिन अचानक से कुछ दिन बाद मानो इसने कानून की पढ़ाई करने के साथ साथ कानून को हाथ में लेने का तरीका भी ढूंढ लिया। आपको बता दें कि पंजाब यूनिवर्सिटी में जब ये पढ़ाई कर रहा था तभी इसने Lawrence Students Organisation of Punjab University नामक संगठन की शुरुआत भी की। इसी के बैनर तले स्टूडेंट यूनियन का चुनाव भी लड़ा। हजारों के हजूम को लेकर घूमने वाला लॉरेंस राजनीति की चाल चलना चाहता था, लेकिन यह दाव उल्टा पड़ गया। उससे करारी हार का सामना करना पड़ा। ये बात फरवरी 2011 की बताई जाती है। फिर क्या था, इस हार ने मानो लॉरेंस की जिंदगी ही बदल दी।
देखते ही देखते जुल्म की काली दुनिया में अपने पैर पसारने लगा। कहा यह भी जाता है कि दूसरे गुट ने लॉरेंस की गर्लफ्रेंड को अपनी रंजिश के चलते मौत के घाट उतार दिया था। गर्लफ्रेंड की मौत का बिश्नोई पर ऐसा खून सवार हुआ कि उसने मानो कि हथियार हाथ में उठा लिए, कानून को हाथ में ले लिया, जिसके बाद पहली बार थाने में दर्ज उसके खिलाफ जुल्म की दास्तान लिखी गई। और हां, जिस गोल्डी बरार ने Moosewale की हत्या की जिम्मेदारी ली, वही गोल्डी बरार कॉलेज के दिनों में बिश्नोई का दोस्त बना। दोनों शातिर बदमाशों का दोस्ताना कहते हैं कि वहीं से शुरू हुआ। कहा तो यह भी जाता है कि दोनों ने मिलकर जुल्म की एक ऐसी कहानी लिखी जिसका खौफ तिहाड़ से लेकर देश के अलग अलग राज्य में देखने को मिलता है। फिल्मी अंदाज में जग्गू भगवानपुरी की एंट्री भी होती है, जो कि जुल्म की दुनिया का जाना माना नाम है, जिसको बिश्नोई का गुरु भी कहा जाता है। फिर क्या था, जब सिर पर गुरु का हाथ हो तो चेले का बादशाह बनना, जुल्म का बादशाह बनना तय था। समय ने ऐसी करवट बदली कि बिश्नोई तो अपने गुर्गों के साथ मिलकर सलमान खान की जान के पीछे पड़ गया। उसने सलमान खान के घर की रैकी तक करवा डाली। खैर, वो अपने मंसूबों में कामयाब नहीं हुआ। सलमान की मौत की साजिश रचने वाला खुद आज तिहाड़ में है। फिलहाल बिश्नोई तिहाड़ के बैरक नंबर 8 में बंद है, लेकिन वहीं से वो अपने गैंग को ऑपरेट कर देश की दहलीज पर जुर्म की विष बोने का काम करता है। मगर कहते हैं कि अपराध की काली दुनिया का अंधेरा इतना घना होता है और इतना गहरा होता है कि एक ना एक दिन उस काली दुनिया में अच्छे से अच्छा अपराधी हमेशा हमेशा के लिए खो जाता है। Bureau report, News World India.